नमस्कार, स्वागत है आपका प्राइम टीवी पर श्वेता के साथ में। आप देख रहे हैं प्रोग्राम SHAKHSIYAT। जैसा कि आप जानते हैं कि हर बार हम एक SHAKHSIYAT के साथ मौजूद होते हैं, ऐसे ही आज हमारे साथ एक SHAKHSIYAT मौजूद है, आज़ाद हाफिज जी, जो राष्ट्रपति पदक से सम्मानित है। आज तक की इनकी जर्नी कैसी रही है, तो सीधे इन्हीं से ही बात करेंगे इनकी जर्नी के बारे में। तो आइए बात करते हैं आज़ाद हाफिज जी से। नमस्कार सर, सर आपका हमारे प्राइम टीवी के शो SHAKHSIYAT में बहुत बहुत स्वागत है। सर, हम लोग हर बार अपनी SHAKHSIYAT में एक SHAKHSIYAT से उनकी जर्नी पर बात करते हैं, जो उनका पहले बचपन का सफ़र कैसा था, फिर उन्होंने प्रेजेंटली उन्होंने क्या किया, then future में क्या किया, तो हम ऐसे ही उनके पूरे सफ़र पे बात करते हैं। तो सबसे पहले हम आपके सफ़र की शुरुआत करते हैं आपके बचपन से, कि आपका बचपन कैसा था, आपका स्कूलिंग टाइम कैसा था, आपका कॉलेज टाइम कैसा था, तो उस पर आप हमें थोड़ा सा बताइए कि किस तरीके का आपका उस टाइम का दौर था।
उस वक्त स्कूलिंग टाइम में ये होता था कि हम लोग अपने स्कूल टाइम के बाद एक जो, जो हमारे, क्योंकि मैं पुराने लखनऊ का बाशिंदा हूँ और हम लोग की जो मेजॉरिटी होती थी उसमें हमारे ये सिकंदर रिजवी हो गए, नवाब शिकोह आज़ाद हैं, और इन लोगों के साथ के जो हमारे पूरी हमारी जो मेजॉरिटी थी, तो हम लोग का ये दो होता था उस वक्त की शाम को घूमने गंजिंग होती थी, घूमने जाते थे पूरा ग्रुप साथ में, घूमना फिरना। मतलब ये नहीं था कि हर वक्त वो वो दौर ये नहीं था उस वक्त कि हर वक्त पढ़ रहे हैं या टाइम दे रहे हैं। उसमें ये ये ज़रूरी था कि मेजॉरिटी के साथ में घूमने निकलना बाहर, पूरा ग्रुप जाके गंजी करना इधर उधर पूरा साथ, और शाम को बैठ के सारे लोग बैठ के चाय पीना साथ में। तो एक वो वो अब जैसे माहौल है कि बच्चा बंद है हर वक्त वो कंप्यूटर के सामने बैठा हुआ है, स्टडी कर रहा है, वो दौर उस वक्त ये सब नहीं था। हम लोग शाम को घूमने फिरने निकलते थे। लखनऊ की अवध की शाम जब तक मेजॉरिटी निकले ना, घूमे ना, तब तक वो मज़ा नहीं आता था।
अच्छा सर, बाकी ये है, आप अगर स्टूडियस टाइप के थे या आपकी कुछ और करिकुलम एक्टिविटीज़ में आपको कोई खासा क्या करिकुलम एक्टिविटीज़ पसंद हुआ करती थी जो आपको बहुत इंटरेस्ट आता था, जैसे खेल कूद में हो गया या म्यूज़िक हो गया या समथिंग, तो उसमें आपका क्या खास पसंदीदा रहा है?
उसमें हमारी जो पसंद थी उस ये था कि मेजॉरिटी एक दोस्ती, जितने ग्रुप में लड़के हैं सब साथ में, और किसी ऐसा नहीं कि वहाँ वहाँ पर पिक्चर में हम लोग को जाके देखें, मूवी देखें।
बस मेन हम लोग ये रहता था कि अपना ग्रुप जब निकले तो लोग देखें कि देखिए आज़ाद भाई जो जा रहे हैं उनके साथ फ़लाँ फ़लाँ हैं और ये एक शौक़ था और अपने बहुत ध्यान रखते थे पर्सनालिटी का भी, एक्सरसाइज का भी, जो आप जिम में, आप आज के दौर में जिम में तब्दील हो गया है तो हम लोग एक्सरसाइज करते थे और भाग दौड़ करते थे और पूरी मेजॉरिटी तकरीबन सारे जो लोग साथ के थे वो ये होता था कि यार आप लोग देखें कि हाँ ये देखिए ये ग्रुप जा रहा है, ये इन लोग इनकी ये मेजॉरिटी जा रही है, तो ये दौर रहता था उस वक्त।
तो मतलब आपने अपने ग्रुप को बड़ा मेंटेन करके रखा हुआ था कि पर्सनालिटी एंड अपने रुतबे
बिल्कुल बिल्कुल। और लड़के जो साथ के थे उस वक्त हमारे वो भी ऐसे थे कि लोग देखते कि भाई सिकंदर रिजवी हमारे ग्रुप में हुआ करते थे, जो आज के टाइम में कैप्टन सिकंदर रिजवी के नाम से जाने जाते हैं, और नवाब शिको नवाब साथ में रहते थे हमारे, मसरत जमील हो गए, तो बहुत सारे ऐसे लड़के वो लोग हैं जिनके नाम याद करूँगा तो काफ़ी लोग हैं।
जी।
लोग वो आज के टाइम में उनकी भी कुछ SHAKHSIYAT है, कामयाब हैं। और हाँ, लेकिन जैसे अपने आज के टाइम में भी जो मैं कर रहा हूँ तो वो एक्टिविटी वो पहले ही पहले भी अपने ग्रुप में ये था कि एक शौक़ होता है कि मैं लीडर रहूँ, मेन रहूँ कि भाई आज़ाद हैं तो लोग पहचाने कि हाँ ये आज़ाद है, ये रहता है।
बाकी सर ये है कि जैसे आप जैसे आप जिस तरीके से बता रहे हैं, आजकल के दौर में जब भी कुछ ऐसा होता है पेरेंट्स एक पनिशमेंट रहता है, तो आप लोग का जो एक ग्रुप है, किसी कभी आपकी किसी शरारत को लेके कोई पनिशमेंट आपके स्कूल, कॉलेज या घर से कभी चीज़ ऐसा कुछ मिला है आपको?
असल में वाली साहब तो बड़े, मैं बहुत खुल के बताना <laughs> चाहूँगा आपको कि वाली साहब बड़े ख़िलाफ़ रहते थे, मैं बहुत देर से घर लौटता था। तो हमारा ये था कि जब मैं घर लौटता तो वाली साहब मैं सो जाते थे, मैं चुप कुछ नहीं, बस चुपचाप आके सबसे पहले कपड़े भी नहीं उतारता था, जाता था दबे पाँव जाके उनके पैर दबा दिया लगता था मैं। और जब आँख खुलती थी उनकी, अब देखा उन्होंने देखा कि कितनी रात है मगर ये अपना हमारा पैर दबा रहा तो बस उनके पैर पर दबा के आधा घंटा एक घंटा उसके बाद कपड़े <laughs> उतारता था, फिर अपना खाना वाना खाता था। हाँ, तो ये मैनेज कर लेता था उनको।
तो मतलब पैर दबा के आप मैनेज कर लेते थे? अच्छा अच्छा जी।
वो ही सोचते थे इतनी रात में घूम के आया, लेकिन उसके बावजूद भी उसने कपड़े भी नहीं उतारे हमारे। रोज़ का था हमारा ये, कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि मैंने उनके पैर ना दबाए हों। कहीं से भी आता था रात में मगर उनका पैर दबाता था उस वक्त उन्हें, लेकिन हाँ सुबह डांट पड़ती थी, कहा जाता था कि तुम लेट क्यों आते हो।
बाकी सर आपके अब हम करियर की तरफ थोड़ा सा बढ़ते हैं कि जैसे आपका जो आपका एजुकेशन कंप्लीट हुआ, उसके बाद आपका सबसे पहला जॉब क्या रहा? मतलब आप किस डायरेक्शन में आपका इंटरेस्ट था कि हमें इस डायरेक्शन में जाना है, आपका फर्स्ट जॉब प्रोफाइल क्या रहा?
डायरेक्शन तो शौक़ तो शुरू से ये रहा कि जहाँ भी रहूँ कुछ ऐसा जॉब करूँ जो लोगों की नज़रों में अच्छा लगे। लेकिन फिर ये हुआ था कि मैं चला गया था गल्फ़ कंट्री। गल्फ़ में रहा मैं कुछ दिन तक और वहाँ रहने के बाद फिर क्योंकि मुझको कल्चर अपने इंडिया का पसंद है भाई, मैं मैंने ये महसूस किया कि जितने आज़ाद, जितनी फ्रीडम मुझको हिंदुस्तान के अंदर है, मुझको दूसरी जगह पसंद नहीं आई, इसलिए मैं वहाँ से वापस आ गया था रिज़ाइन करके अपने हिंदुस्तान में।
तो आपने उसके बाद आगे जो कंटिन्यू या इंडिया में आप क्या किया सर?
उसके बाद फिर इंडिया में फिर मैं जॉब में लग गया। जॉब में लगने के बाद में लेकिन कहीं ना कहीं से इतना टाइम ज़रूर निकालता था कि एक हमारा सोशल कांटेक्ट बना रहे।
सोशल
सोशल कांटेक्ट बनाने के लिए फिर आ, सबसे अच्छी चीज़ मुझे दिखी वो सिविल डिफेंस लगा।
जी। जी।
सिविल डिफेंस मैंने ज्वाइन करा था।
जी।
सिविल डिफेंस ज्वाइन करने के बाद उसमें मैंने जो मैं जो करना चाहता था वो सारी चीज़ें हमारी नागरिक सुरक्षा संगठन में थी। और इसमें सिविल डिफेंस में आने के बाद मैंने बहुत अपना तन मन धन से लोगों की सेवा करी, जिसको अप्रिशिएट किया गया, पसंद किया गया। और काम हमारा सिविल डिफेंस का ये रहता था कि जितने भी आपका लाइन आर्डर से मुतालिक जुलूस फुलूस निकलते थे और जितने आपका पोलियो, पल्स पोलियो का काम हो गया, आधार कार्ड बनने का हुआ, राशन कार्ड, आधार कार्ड, ये जितने भी एडमिनिस्ट्रेशन के जो वर्क होते थे वो सिविल डिफेंस को दिए जाते थे, वो मैं करता था और उसी में ही मुझको खुशी होती थी सारे काम करने में।
अच्छा, आपने जैसे आप पहले बाहर रहे फिर इंडिया में आए, then फिर अचानक से जो सिविल डिफेंस वाला जो आपका डिसीजन था वो आपका सेल्फ था या आपके पेरेंट्स की तरफ से, आपके घर वालों की तरफ से कुछ ये था कि गाइडलाइन थी? क्योंकि घर वालों ने भी आपको गाइड किया होगा कि आपको किस फील्ड में जाना है, या आपने खुद ही ये चीज़ सेलेक्ट की थी?
नहीं, ये मेरा अपना सेल्फ सेल्फ डिसीजन था कि हम सिविल डिफेंस, इसमें ऐसा नहीं घर वाले उनको वो नहीं थी कि मैं सिविल डिफेंस में जाऊँ, मैंने खुद ज्वाइन किया था अपनी मर्ज़ी से, अपनी खुशी से। क्योंकि समाज सेवा का मतलब ये होता है कि किसी हद तक आदमी अपने <laughs> घर से दूरी थोड़ा डिस्टेंस का हो जाता है।
पहले मैं चाहूँगी कि सिविल डिफेंस के बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करिए, क्योंकि काफ़ी लोगों को सिविल डिफेंस के बारे में मालूम नहीं होता है। तो ये है कि पहले सिविल डिफेंस में आपकी जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या-क्या रहती थी, मतलब किस तरीके से आप उस पर काम करते हैं?
देखिए, सिविल डिफेंस मैं बहुत शॉर्ट में बताना चाहूँगा कि इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी, जब इंडिया चाइना वार हुआ था। उस वक्त सिविल डिफेंस के वार्डन, सेक्टर वार्डन जो रखा जाता था वो 2000 की आबादी पे एक सेक्टर वार्डन होता था। और इसलिए होता था कि कहीं पर अगर हवाई हमला होता है तो पता चल सके कि उस 2000 की आबादी में कितने घर डैमेज हुए, किस घर में। सेक्टर वार्डन हमारे एक रजिस्टर मेंटेन करता है, उसमें घर के मुखिया और घर में कितने सदस्य हैं उसको पूरी उसका जानकारी उसमें होती है। तो कभी अगर कहीं पर बम ब्लास्ट होता था, बमबारी होती थी तो पता चल सकता था कि सेक्टर वार्डन बताता था, उसके बाद पूरा रिकॉर्ड आता था, इसलिए सेक्टर वार्डन बनाया जाता था 2000 की जनसंख्या के ऊपर। पोस्ट वार्डन है, आईसीयू है, deputy divisional warden, divisional warden, chief warden, तो ये पूरे एक्चुअली हाँ सिविल डिफेंस में दो ट्रैक हैं, एक तो पेड एक अनपेड। तो पेड एम्प्लॉय या सिविल डिफेंस स्ट्रक्चर जो आता है हमारे उसमें आ, हमारा डीजी होता है अपना, मतलब एक पूरी अब सरकारी महकमा हो गया, डीजी, एडीजी, आईजी, डीआईजी, पूरा एक डिप्टी कंट्रोलर और एडीसी। और उसके बाद दूसरा टैग जो होता है वो हमारा ऑनर पे, हम लोग जो वार्डन्स होते हैं वो अनपेड होते हैं, उनको कोई, उनको खाली एक ऑनर मिलता है, ऑनर भी जॉब होती है कि उनकी एक आ, उनका यूटिलाइजेशन वहाँ पर होता है। जब कहीं लाइन आर्डर्स में, आज के दौर में लाइन आर्डर्स में जैसे कहीं जुलूस निकल रहे हैं बहुत बड़ी संख्या में, तो लाइन आर्डर्स को मेंटेन करने के लिए हमारे वार्डन्स हम लोग बहुत काम आते हैं कि क्योंकि सारे पॉइंट, सारी जगहें जितने भी मॉब होते हैं चल रहे हैं उसमें, तो काफ़ी उसमें दोनों का आवाम, जनता और पुलिस एडमिनिस्ट्रेशन, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ इसलिए एक तालमेल बना रहता है। तो वहाँ पर उसका जो है यूटिलाइजेशन होता है वार्डन्स का।
बाकी सर आप एक काउंसलर भी रहे हैं, तो counsellor as a being a counsellor किस तरीके की काउंसलिंग आपकी रहती थी?
काउंसलर मैं रहा नहीं, अभी भी एट प्रेजेंट में हूँ। मैं डीसीपी महिला अपराध ऑफिस में काउंसलर हूँ और इसमें हम लोग का ये होता है कि जो जो भी फैमिली डिस्प्यूट होते हैं उस पर हम लोग दोनों पक्षों को बुला के काउंसलिंग करवाते हैं। और हम लोग का मेन किरदार इसमें ये होता है कि घर टूटने ना पाएँ, घर उजड़ने ना पाएँ, उन घरों को हम लोग बसाते हैं और ये नहीं चाहते हैं कि एक दूसरे से अलग अलग हो जाए।
अच्छा सर, जैसे आपने भी बोला कि महिला काउंसलर के लिए आपने बात बोला कि घर टूटने ना पाए, घर घर में जो भी प्रॉब्लम होती है तो वो सिर्फ काउंसलिंग के थ्रू आप लोग उसको सॉर्ट आउट करते हैं, या फिर ये है कि उनके जो घर की जो परिस्थिति है उनके घर विजिट करके भी कुछ चीज़ें की जाती हैं, या कोई और तरीके की एक्टिविटीज़ भी की जाती हैं?
एक्चुअली क्या होता है कि जो एप्लीकेशन दी जाती है उसमें सारी चीज़ें लिखी होती हैं, सारी डिटेल्स हमारे फाइल्स में मौजूद होती है ऑलरेडी। तो हम क्या करते हैं कि उस फाइल को पढ़ते हैं, पूरा स्टडी करते हैं, उसके बाद दोनों पक्षों दोनों पक्षों को बुलाते हैं अपने पास, और बुलाने के बाद में दोनों को एक बार प्रथम पक्ष फिर द्वितीय पक्ष, दोनों को अलग अलग, दोनों से एक दो एक बार दोनों से बातें करते हैं सामने, फिर एक एक करके दोनों को अलग हटा के बातें करते हैं, समझने के बाद में फिर उसमें घर वर तो नहीं जाते हम लोग, लेकिन पूरा फीडबैक लेके और उनकी क्या प्रॉब्लम है उस चीज़ को हम लोग पहले उनका ब्रेन वॉश करते हैं, और अगर घर में कुछ ऐसी प्रॉब्लम होती है तो उनके घर वालों को बुलाते हैं, उनको समझाते हैं, और 99% यही होता है हम लोग का कि समझौता हो जाए, और होते भी हैं।
जी, आपने जैसे अभी फीडबैक की बात करी, तो फीडबैक में आप उनके रिलेटिव्स एंड उनके जो नेबर्स हैं उन सबसे फीडबैक लिया जाता होगा, उसके लिए आपकी टीम जाती होगी, आप लोग जाते होंगे, विजिट करते होंगे?
भाई देखिए, काउंसलर भी वही होते हैं जो समाज के एक संभ्रांत लोग होते हैं, जान पहचान वाले लोग, उनकी अपने क्षेत्र में भी जान पहचान होती है, पकड़ होती है। तो ज़रूरी नहीं कि घर तक जाएं, पता करें, बहुत सी चीज़ें फ़ोन पर भी मालूम हो जाती हैं किसी के बारे में, और मालूम करने के बाद में फिर ये होता है कि उनको ही बता दिया जाता है कि देखिए आपके एरिया में ये ये लोग, ये अगर दिक्कत आती है तब, ऐसी नौबत आती नहीं है, क्योंकि मेन झगड़ा तो आपस में जो लोग मेरे सामने आए हैं हस्बैंड वाइफ, तो उनका ही होता है बस। उनको बहुत कम कभी ऐसा होता है कि घर की वजह से उनको दिक्कत हो रही हो, ऐसा नहीं होता है। तो इसलिए बहुत सी चीज़ें वहाँ पर ही ऑफिस में ही बैठ के सब समझ के हम लोग उस चीज़ को ख़त्म करवाते हैं।
तो सर ये है कि कितने आप अभी तक कितने केस आपके सॉर्ट आउट हो चुके हैं, मतलब कितना परसेंट रहा है आपके उन केसेस का कि आपने आज तक कितने टाइम से आप करते आ रहे हैं?
देखिए, ये जो आप आ, सवाल कर रहे हैं कि कितना परसेंट रहा, कितना सॉर्ट आउट करा, तो ये काम तो हमारे डिपार्टमेंट का है, ऑफिस का काम है ये।
तो
इस चीज़ को आ, हमारा यहाँ पर कैमरे के सामने बोलना मुनासिब भी नहीं है। ये सारा फीडबैक तो हमारे आप ऑफिस में डीसीपी महिला अपराध से ले सकती हैं, वहाँ से मालूम हो सकता है, क्योंकि जो चीज़ राइटिंग में सामने रखी हो वो ज़्यादा बेहतर है। हम बोलेंगे तो लगभग करके और अटकल बनाएंगे, वो मुनासिब नहीं है। हाँ, ये है कि मैक्सिमम हम लोग घर उजड़ने नहीं देते हैं, घर बसाते हैं। और इसमें हमारी जो डीसीपी महिला अपराध हैं, deputy commissioner of police at present तो मैडम रुचिता चौधरी जी हैं, तो उनका बहुत ज़्यादा हम लोगों को सपोर्ट रहता है। और जो हमारे सामने पार्टी जो बैठे होते हैं लोग डिस्प्यूट वाले, हस्बैंड वाइफ होगा या साथ में जो भी होगा, तो उसमें ये होता है कि एक बहुत बड़ी हम लोग के साथ एक ताकत होती है कि भाई आप कहाँ बैठी हैं, डीसीपी महिला अपराध के ऑफिस में बैठी हुई हैं आप, तो आईपीएस लेडी है ये, कहीं आप ऐसा नहीं छोटी मोटी जगह बैठ के अपनी समस्या बता रहे हैं और कल को आप मुकर जाएं और कह दें कि ये सब चीज़ें होती हैं। इसमें काफ़ी कंट्रोल हमारा जो कोऑपरेशन रहता है वो कोऑपरेट हमको मैडम डीसीपी से मिलता है, ऑफिस वालों से मिलता है। और बाकी हम लोग अपने हिसाब से, अपनी सलाहियत से, अपने मुँह से क्या कहूँ, अपने सलाहियत अपनी सलाहियत से और अपने तजुर्बे से उन चीज़ों को।
सर वाकई में काफ़ी चैलेंजिंग जॉब है, क्योंकि इस तरीके से एक काउंसिल करके एक फीडबैक के ज़रिए अगर आप किसी के घर पर जाते हैं तो ये वाकई में एक बहुत अच्छा काबिल तारीफ़ एक ये जॉब प्रोफाइल है। बाकी सर ये है कि आपके आज तक के लाइफ में सबसे ज़्यादा मतलब ऐसा कौन सा कॉम्प्लिकेटेड केस रहा जो सॉर्ट करने में बहुत दिक्कत रही, जिसमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ हो?
बहुत हैं उसमें, एक दो का हम नाम क्या बताएं, उसमें काफ़ी केसेस ऐसे रहे हैं जब अब प्रॉब्लम
कोई ऐसा कोई केस आप शेयर करिए मतलब जिसमें ऐसा बहुत ज़्यादा रहा हो कि बहुत दिक्कत रहा हो और काफ़ी मशक्क़त के बाद उसको सॉर्ट किया गया हो।
जो केस आया ऑफिस में, जो एप्लीकेशन दी गई, जिसके फाइल खुली, तो वो कॉम्प्लिकेटेड तो होता ही है। उसमें जब डिस्प्यूट हुआ तभी ये लोग दोनों घर के बाहर निकले। हाँ मैक्सिमम केस निपटे हैं, उनका समझौता हुआ है।
बाकी सर ये है कि आपको एक राष्ट्रपति पदक से सम्मानित भी किया था, उसके बारे में आप थोड़ा सा डिटेल बताइए कि राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया गया, किस रिगार्डिंग आपको सम्मानित किया गया था, उसके बारे में आप।
हाँ ये हमको लॉ एंड ऑर्डर्स ज़्यादातर पुराने लखनऊ में पहले, अब तो अल्लाह का शुक्र है कोई ऐसी बात नहीं। लखनऊ हमारा बहुत सही चल रहा है, कभी दंगे फसाद होते थे पुराने लखनऊ में ज़्यादा, तो उस दौरान जो भी जुलूस निकलते थे या जो भी डिस्प्यूट होते थे, जो भी, तो उसको हम लोग मैनेज करते थे और आवाम और पुलिस डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के बीच हम लोग एक नुमाइंदा के हिसाब से जो मैनेज करते थे वो सारी चीज़ें। तो राष्ट्रपति पदक हमको एक नहीं पता पता नहीं कितने ऐसे झगड़े होते थे उसमें हमारा भी किरदार रहता था उसमें। I am not a single person, एक टीम वर्क है ये हमारा, पूरी टीम इसमें लगी रहती थी हमारी। बहुत वार्डन्स होते हैं इसमें, सारे लोगों की मेहनत इसमें होती है। हाँ इतना ज़रूर है कि ज़ाहिर बात है कि टीम में देखिए जो प्राइज़ मिलता है वो कैप्टन को मिलता है, तो कैप्टन तो हमारा चीफ वार्डन होता है, डीएम मेरा कंट्रोलर होता है। आ, मगर ये होता है कि कुछ चीज़ें जिसने ज़्यादा जगहों पर रहा वो कोई शख्स, उसने ज़्यादा अपना किरदार अदा किया, ज़्यादा जुलूस ऐसे मौक़ों को पर, तो वो चुन चुन लिया जाता है। और उसमें यह नहीं कि सभी को मिलता हो, उसमें बहुत ही लिमिटेड लोगों को ये राष्ट्रपति पदक मिला है और ये मिलता है प्रेसिडेंट ऑफिस से, क्योंकि हमारा जो सिविल डिफेंस डिपार्टमेंट है, सिविल डिफेंस शासन से जाता है यूपी गवर्नमेंट, यूपी गवर्नमेंट से सेंट्रल गवर्नमेंट, फिर वहाँ से प्रेसिडेंट ऑफिस, फिर वहाँ से तब का ये अवार्ड मिलता है हम लोग को।
तो सर उस टाइम का एक्सपीरियंस क्या, मतलब जब आपको मिला, मतलब आपने कभी एक्सपेक्ट किया था मतलब ये चीज़ राष्ट्र?
नहीं, मैंने तो कभी सोचा भी नहीं था कि मुझे ये राष्ट्रपति पदक मिलेगा। हाँ, जब मिल गया है तो कम से कम फिर ये मुझे महसूस हुआ कि हम लोगों ने निस्वार्थ निष्काम ये जो सेवा करी, तो ऊपर वाले ने हमको ये जो पुरस्कार दिया है, तो कम से कम ये तो रहेगा लाइफ में आ, कुछ मिला मुझको सिविल डिफेंस से। बहुत अच्छी ऑर्गेनाइजेशन है और मैं इसकी तारीफ़ करता हूँ। इसके अलावा हमारी कई और मैं चीज़ों से जुड़ा हूँ। अमन शांति समिति लखनऊ में जो है उसका मैं सीनियर जनरल सेक्रेटरी भी हूँ।
Print media working journalist association, उसका मैं नेशनल जनरल सेक्रेटरी हूँ। इसी तरह से अखिल भारतीय अधिवक्ता एसोसिएशन जो है उसका मैं सरपरस्त कह सकती हैं आप, सरपरस्त हूँ। तो इस तरह से कई जगहों से जुड़ा हुआ हूँ मैं और अपना जो अनुभव है, अपना जो तजुर्बा है, उसमें बस यही है कि आदमी अच्छे काम करे तो ऊपर वाला सब देखता रहता है और उसका सिला मिलता ज़रूर है इंसान को।
बाकी सर ये है कि आप अपने काम और अपने घर के बीच में किस तरीके से सामंजस्य बिठाते हैं, किस तरीके से कोऑर्डिनेट करते हैं कि आपका वर्किंग भी अफेक्ट ना हो और घर का जो माहौल है वो भी अफेक्ट ना हो?
घर का माहौल तो इफ़ेक्ट खैर इससे नहीं होता है, लेकिन हाँ ज़्यादा वक्त फिर सोशल कामों में जब आदमी देता है तो ज़ाहिर बात है घर से थोड़ा तो <laughs> कट ऑफ हो ही जाता है। घर में कम टाइम दे, दे, देने को मिलता है और बाहर ज़्यादा टाइम देता है इंसान, ये है। मगर कुल मिला के जब मैं बाहर मैनेज करता हूँ, बाहर के झगड़ों को मैनेज करता हूँ, तो अपने घर तो पहले तो अपने घर का सुलझाना है, उस चीज़ को भी मैनेज करके चलना ही पड़ता है और मैनेज करता भी हूँ।
जी, तो आपका फैमिली का सपोर्ट रहता होगा क्योंकि क्योंकि ये जो केसेस हैं उसमें आता होगा, कभी-कभी ऐसा होता होगा ना कि आप जब कभी कुछ केस सॉर्ट कर रहे हैं और वो सॉर्ट आउट नहीं हो पा रहा, तो उसमें आपका आप अपने घर पे डिस्कस करते होंगे और कि उसमें बोला जाता होगा कि नहीं आप अगर ऐसे नहीं और ऐसे करेंगे, तो क्या ऐसा कभी कुछ हुआ है आपके साथ में?
तो बहुत सपोर्ट बेशक बेशक। हाँ, जब कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसमें घर वालों के भी सपोर्ट लेना पड़ती है, घर वालों से भी बात होती है, तो उसमें एक, एक सही एडवाइस मिल जाती है कि कैसे किया जाए। क्योंकि ज़ाहिर बात है जो एक वाइफ की जो नज़रिया है, तो मैं तो शौहर हूँ, हस्बैंड के हिसाब से जो भी सोचूंगा, लेकिन कुछ कमियाँ जो रह जाएंगी, जो वाइफ है किसी और की जो भी वाइफ है, तो जो भी उनका तो उस एक ओपिनियन, उनका ख्यालात घर पे उसको शेयर कर लेता हूँ, मालूम हो जाता है कि हाँ अगर ऐसा केस चल रहा है तो उसमें एक किसी की भी अगर वाइफ हो तो उसकी अपनी उसको सोचने का नज़रिया क्या है, उसका सोचने का ढंग क्या है, या उसमें क्या होना चाहिए, वो घर से शेयर करता हूँ।
बाकी सर इन फ्यूचर मतलब आपका और क्या चीज़ प्लान आउट है, क्या चीज़ और करने वाले हैं, क्या मतलब आप इसी में कंटिन्यू करेंगे अगर आप उसमें भी नहीं रहते हैं तो?
भाई जिस तरह से ज़िंदगी चल रही है यूँ चलती रहे, यूँ चलती रहेगी, जिन कामों में हूँ आगे भी करता रहूँगा, बस यही है।
जी, बाकी आखिर में चाहेंगे सर आप हमारे प्राइम टीवी के व्यूअर्स को एक मैसेज दें।
बड़ा अच्छा लगा मुझको यहाँ पर आके। तो मेरी ये गुजारिश है, जो लोग इस वक्त देख रहे हैं प्राइम टीवी देखने वालों के लिए, एक मैं ये दरख्वास्त कर ली इसको या हमारी गुजारिश समझ लिए कि आप इस, इस टीवी के माध्यम से मैं ये कहना, एक मैसेज देना चाहूँगा कि ये जितनी भी चीज़ें हैं लॉ एंड ऑर्डर से मुतालिक, जैसे कि काउंसलिंग बताया, ऑफिस में आते हैं लोग या जितने भी कोई भी काम अगर लॉ एंड ऑर्डर से मुतालिक हम लोग करते हैं तो मैं तो यही कहूँगा कि ऊपर वाला ना करे, कभी ऐसी ज़रूरत पड़े कि आपको हमारे पास आना पड़े। और बेहतर तो यही है कि जो भी ऐसे कुछ ऐसा कुछ होता है वो बहुत ही शांति के साथ अपने घर में ही उसका समाधान कर लें, उस चीज़ को घर में ही निपटा लें, ज़्यादा बेहतर है। ऐसा ना हो कि आपको हमारे पास आना पड़े और इसकी ज़रूरत पड़े कि हम किस किस तरह से हम लोग उसमें इन्वॉल्व हों।
सर बहुत बहुत शुक्रिया हमारे शो में आने के लिए।
शुक्रिया आपका, आप लोगों ने यहाँ मुझको बुलाया।
तो आज के प्राइम टीवी के शो SHAKHSIYAT में हमने बात की azad हाफिज जी से, जो राष्ट्रपति पदक से सम्मानित हैं। उन्होंने बखूबी आज तक उनके अपने सफ़र के बारे में हमसे चर्चा की और बहुत ही अच्छा लगा आज उनकी चर्चा सुन के, उनकी बातचीत सुन के। उम्मीद है आपको ये जानकारी काफ़ी पसंद आई होगी। आगे अगले SHAKHSIYAT पे हम फिर हाजिर होंगे एक नई SHAKHSIYAT के साथ में। तब तक आप देखते रहिए प्राइम टीवी। नमस्कार।